चौथे दिन की वीडियो की शुरुआत करते हैं माँ कुष्मांडा को प्रणाम करते हुए। मेन मील में आज मैंने बनाया है कच्चे केले की कटलेट्स और मखाने की खीर। मॉर्निंग के लिए मैंने रेडी किया है दूध की चाय और ये फ्रेंच फ्राइज़ हैं आलू के। आफ्टरनून में ले लेंगे कोई भी फ्रूट। अब तैयार करते हैं अपना ये स्टार मील। तो ये मैंने कच्चे केले बॉईल कर लिए हैं। इनको छील कर मैश कर लेंगे। बहुत आसानी से ये मैश हो जाते हैं। मैश हो जाने पर इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ अदरक, हरी मिर्च, हरी धनिया और पुदीना पत्ती, जिसे मैंने एक साथ ही काट लिया है। इसे थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। सेंधा नमक, काली मिर्च पाउडर, भुना जीरा पाउडर और बाइंडिंग के लिए थोड़ा सा singhada ए का आटा, जिसे मैंने दो मिनट भून लिया था। अब हाथों को घी या तेल से ग्रीस करके अच्छे से सभी को मिक्स कर लेंगे। अब इसे तुरंत बना लेंगे, इसे रेस्ट वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है तो किसी प्लेट को ग्रीस कर लें घी या तेल से। अब वापस अपने हाथों को घी या तेल से ग्रीस करके इसके छोटे छोटे बॉल बना के कटलेट्स के आकार में बना लेंगे इसे। तो गोल बनाया और इस तरह से हथेली पे रख के चपटा कर दिया और ये आकार में आ गया। तो इसी तरह सारे मिक्स का मैं बना ले रही हूँ कटलेट्स। तो ये देखिए इस तरीके से बन गए। तो अब इन्हें थोड़ा पाउडर वाउडर लगा दिया जाए। तो यहाँ पे पाउडर मैंने तैयार किया है, मूंगफली को भून के उसे पीस लिया, ऐसा दरदरा। तो अब क्या करना है, ये कटलेट्स उठा के इनको लपेट देना है इस तरीके से। तो पाउडर वाउडर लगा के ये लोग रेडी हो गए। तो चलो अब इन्हें सेक लेते हैं। तवे को गरम करके उस पर घी डाल के इस तरीके से फैला देंगे और एक एक रख के सेक लेंगे। इन्हें पहले एक साइड में पाँच मिनट के लिए सेक लेंगे मीडियम फ्लेम पे। जब तक ये सेक रहे हैं तब तक मैं दूसरी तरफ खीर बनाने की तैयारी कर ले रही हूँ। तो इसमें एक चम्मच घी डाल के इसमें रोस्ट कर ले रही हूँ कटे हुए बादाम। बादाम के रोस्ट हो जाने पे निकाल के उसमें एक बोल में ये मखाने जो हैं इसे फ्राई कर ले रही हूँ। घी और एक्सेस में नहीं डालना है, इतना घी काफ़ी है। जब तक ये भून रहे हैं तब तक दूसरी साइड हम कबाब भी चेक कर लेते हैं। कबाब को पलट देंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो गया है तो इसे पलट देंगे। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब सारे ही कटलेट्स को हमें पलट देना है। सारे कटलेट्स को पलट के इस तरीके से किनारे किनारे एक चम्मच घी डाल देंगे और इसे पकने देंगे छः से सात मिनट तक। धीमी आंच में पकाना है, फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है। तो चलिए अब देख लेते हैं दूसरी साइड भी खीर को।
मखाने रोस्ट हो गए हैं तो क्या करना है ना, थोड़े से मखाने निकाल के मैं इसे पीस ले रही हूँ और बाकी मखाने में मैं इसमें डाल दे रही हूँ लगभग आधा लीटर दूध, जिसे मैंने पहले से गर्म कर लिया था। तो गरम गरम दूध इसमें ऐड कर देंगे। एक बार चला के फिर इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से केसर के धागे। तो ये कंपलसरी नहीं है, अगर आपका मन है तो डालें, अदरवाइज़ स्किप कर दें। मिक्स कर देंगे सबको एक बार। अब इसमें डाल देंगे हरी इलायची पाउडर और वो वाला पाउडर जो हमने अभी मखाने का पीसा था ना, उसको। इससे खीर बहुत गाढ़ी हो जाती है। अब इसे लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए पकने देंगे। पंद्रह मिनट बाद देखिए खीर का कलर कितना प्यारा आया है। अब इसमें डाल देंगे चीनी, जितना भी मीठा आप पसंद करते हैं उस हिसाब से डालिए। तो चीनी डाल के इसे एक मिनट और पका लें और फिर इसे सर्व कर लें। देखिए खीर कितनी गाढ़ी सी हो गई है, अच्छी सी। तो चलो अब सर्व कर लें। कटलेट्स भी रेडी हो गए हैं तो चलो इन्हें भी सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए बन के तैयार हो गए हमारे कटलेट्स और मखाने की खीर। ऐसा लग रहा है जैसे आज तो मैंने चौका ही मार दिया। तो इसकी थोड़ी खीर की ड्रेसिंग भी कर ली जाए। तो जो मैंने बादाम रोस्ट किए थे स्टार्टिंग में, उससे इसकी ड्रेसिंग कर देते हैं। तो कैसे लगी आपको मेरी आज की ये recipe ज़रूर कमेंट में बताएं और पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो पाँचवें दिन की वीडियो के साथ अगले दिन फिर मैं मिलती हूँ। तब तक के लिए be happy and stay healthy.